विल्कम तो माई चैनल आज हम पढ़ने वाले हैं एंगुलर मीजरमेंट एंगुलर मीजरमेंट के बारे में पढ़ेंगे आज और इसके क्लासिपिकेशन कौन कौन से होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे एहले हम जानेंगे एंगुलर मीजरमेंट को एंगुलर मीजरमेंट as the opening between the two lines when they coincide at one point अगर हम दो opening line को लेकर के एक point पर अगर meet कराते हैं meet करने के बाद उसका जो इससा बनता है उस पर एक cone बनता है उसका जो मापन होता है उसको हम angular measurement बोलते हैं angular measurement की जो basic unit होती है वो तो degree degree से नौनट करते हैं अगर हम कोई भी angular measurement को measure करते हैं 10 degree, 20 degree, 30 degree तो हम उसको degree से नौनट करेंगे इसका unit जो होती है degree होती है इसको समय लेकिने हम ये भी बात करते हैं यदि हम किसी circle को 360 equal parts में अगर हम divide करते हैं उसका प्रतिक पार्ट जो होता है तो 1 degree के बराबर होता है अपने protector बगरा हम देखा होगा protector में डिगरी का use बताया गया है इसको हम angular measurement पोलते हैं अब इसके बारे हम पढ़ेंगे classification इसके हैं इसमें हम पढ़ेंगे classification classification आप angular measurement जो रहेगा उसमें हमारे पास में process के आधर पर रहता है जैसे पहला दिया हुओ line standard angular measuring devices यह हमको line के अधार पे बताया गया है line के अधार पे angular measurement के कोंड कों से device होते हैं पहला होता है protectors दूसरा होता है universal bevel protectors जो यह protectors और universal bevel protector होते हैं यह line standard angular measuring devices के अधार होते हैं टेकन होता है phase standard angular measuring devices जिसमें बतायागए आपको phase standard के अधार पे जो phase के आधार पे हम लोग measurement करते हैं वो phase standard angular measurement के अधार तो होता है इसके अंदर दो चीजे आती एक हाता sign bar दूसरा आता sign center इसमें हम जाने हैं यह आती हैं angular measuring devices होते हैं कौन से face के आधार पर next आता है हमारे next classification है measurements of factory factory में जो यूज करते है measurement उसके लिए हमारे पास एक आता spirit level धूसरा दा में 10 मीटर अधू हमारे पास measurement device दिखायेंगे यह यह नीच्ट नेक्षी हैं यह इसी भी वर्ग पीस की आगर comparison करना है एंगुलर का measurement के द्वारा एंगल के द्वारा का comparator करना है तो दो condition होती है एक होता है autocollimiters इस device से करते हैं दूसरा होता angle देकर इन दो device के द्वारा हम angle comparator करते हैं तो यह हमने पढ़ा है आज angular measurement क्या होता है और इसके classification कौन-कौन से होते हैं यह हमारा video complete होता है इसके आगे हम next पढ़ेंगे इसके हम detail से पढ़ेंगे हर एक topic को detail से पढ़ते हुए जाएंगे